बेस्ट ऑफ लक बेटा। यहाँ पर मेरे बेटे का ऑनलाइन एग्ज़ाम है, तो ये फ्रेंड के साथ जा रहा है एग्ज़ाम देने। और मैं आज बना रही हूँ चिकन बिरयानी, बहुत ही इजी वे में बताऊँगी। और यहाँ पर मैंने देखिए इंडिया गेट चावल है मेरे पास एक पैकेट, और करीब एक केजी मेरे पास चिकन है। और चावल को मैंने हाफ आवर पहले में धो करके रख लिया है। और मॉर्निंग के सारे काम निपटा करके और अब मैं लंच की तैयारी कर रही हूँ। और देखिए यहाँ पर मैंने कढ़ाई चढ़ाया है, उसमें मैं डालूँगी शुद्ध देसी घी, गाय का घी। और उसके बाद चावल को मैं आधा घंटा पहले धो करके मैंने रख दिया था। और उसके बाद मैं इसमें डालूँगी पाँच लौंग, दो बड़ी इलायची और तेज़पत्ता, थोड़े से शाही जीरा, और सिंपल जीरा नहीं डालूँगी, शाही जीरा मैं डालूँगी इसमें। और थोड़ी सी दो छोटी इलायची, दालचीनी, जितने भी वोल स्पाइसेस होते हैं उसको थोड़ा सा यहाँ पे डाल करके जब ये थोड़ा सा चटक जाए तब मैं ये चावल को डालूँगी। बिल्कुल देखिएगा चावल टूटना नहीं चाहिए, इसलिए मैं पहले से चावल को धो करके मैंने अच्छी तरह से इसे देखिए सुखा दिया था। और क्योंकि आज ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ और बहुत सारे लोग आज मेरे बेटे के फ्रेंड लोग भी खाना खाएंगे, तो अभी मैंने, मुझे ना थोड़ा सा ये रेंटेड मकान है, मुझे मकान चेंज करना है, तो मैंने सारी जो मेरे पास बर्तन है ना मैंने पैक कर दिया है। तो फ्रेंड्स इसको थोड़ा सा आप लोग माइंड मत करना, मेरे पास जो बाहर के बर्तन है ना निकले हुए, बस मैं उसमें ही बना रही हूँ। बाकी सारे बर्तन मेरे पास जो है ना पैक मैंने कर दिया है, क्योंकि मुझे घर चेंज करना है। तो यहाँ पर देखिए चावल को बहुत अच्छी तरह से हल्का गुलाबी होने तक मैं फ्राई कर लूँगी। देखिए धीमी आंच पे, तेज़ आंच ना रखें, नहीं तो चावल अंदर से जल जाएंगे। और इधर मैंने कुकर चढ़ा दिया है। सुबह में ब्रेकफास्ट की तैयारी हो गई है। ब्रेकफास्ट में क्योंकि हस्बैंड को मैंने रोटी आलू परवल की सब्ज़ी बना कर के दिया, बच्चे मैगी ही ज़्यादातर खाते हैं मॉर्निंग में। और उसके बाद अब लंच की तैयारी हो रही है। और देखिए इस तरह से हल्का गुलाबी होने तक हम चावल को भून लेंगे। बहुत सारी आपको biryanirecipe भी मेरी leena's kitchen में मिल जाएगी। और यहाँ पर देखिए करीब करीब हो ही गए हैं हल्का गुलाबी। और जितने भी गरम मसाला है ना, वो स्पाइसेस है, मैं चावल में ही डाल देती हूँ। तो इससे क्या होता है ना कि इसके, इसका जो है ना फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। इसमें मैं नमक नहीं डालूँगी अभी। और देखिए ये करीब करीब हल्का गुलाबी भून गए हैं। तो चलिए गैस का फ्लेम हम बंद कर देते हैं।
और यहाँ पे देखिए कुकर गर्म हो गया है तो इसमें मैंने रिफाइंड ऑयल डाला है चार बड़े चम्मच और दो बड़ी इलायची मैं इसमें भी डालूँगी। थोड़ा सा उससे आप जो है ना थोड़ा सा क्रश करके डालें और चार बड़े प्याज मैं इसमें डालूँगी। देखिए चार बड़े प्याज और जब हल्का सा ये गुलाबी हो, हो जाए तभी इसमें हम मसाले डालेंगे। बहुत सारी बिरयानी की रेसिपी आपको मिल जाएगी और mutton chicken Bihari special Jharkhand special मैंने बहुत सारे नॉनवेज रेसिपी भी शेयर की है तो मैं लिंक डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन में, आप लोग एक बार मेरे first channel पे विज़िट कर लेना। फ्रेंड्स I think कि मुझे उतना ही सपोर्ट करेंगे क्योंकि मेरी life style daily life style blog में ये सिंपल सा एक रेसिपी मैं आपके साथ रोज़ शेयर कर रही हूँ और जो है ना ब्रेकफास्ट हो या लंच हो, देखिए यहाँ पर ये प्याज जो है ना हल्का सा गुलाबी भून गए हैं। तो चलिए अब इसमें मसाले ऐड करते हैं, जिसमें मैं चार बड़े चम्मच ये अदरक, लहसुन और का पेस्ट है, काली मिर्च मैं अलग से कूट के डालूँगी। चार बड़े चम्मच मैंने अदरक, लहसुन का पेस्ट डाला और उसे हल्का सा फिर भून लेंगे। और कोई भी आप सब्ज़ी बनाएँ या नॉनवेज बनाएँ तो आँच जो है ना बिल्कुल आप हाई फ्लेम पे नहीं बनाएँ, नहीं तो जो वो टेस्ट जो आता है ना, एक फ्लेवर जो आता है, वो चीज़ बिल्कुल नहीं आएगा। तो यहाँ पे मैं डालूँगी डेढ़ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और एक बड़े चम्मच हल्दी और इसको अच्छी तरह से भूनेंगे हम, क्योंकि अगर आप स्लो फ्लेम पे बनाते हैं ना, धीमी आंच पे बनाते हैं तो वो कोई भी कोई भी चीज़ बनाते हैं तो उसका टेस्ट बहुत निखर के आता है। एक बड़े चम्मच काली मिर्च और जीरा कूट करके मैंने इसमें डाला है और इसे बिल्कुल धीमी आंच पर हम तब तक भूनते रहेंगे जब तक कि ये हल्का सा तेल नहीं किनारे से छोड़ने लगे। देखिए इसे धीमी आंच पर हम भूनते रहेंगे। और मैंने महाराष्ट्र का भी काला मटन का जो होता है ना, बहुत ही स्पेशल काला मटन का रेसिपी भी मैंने leena's kitchen में डाला है। आप लोग एक बार ज़रूर विजिट करें। यहाँ पे मैं डालूँगी स्वाद के अनुसार नमक, और नमक मैं मसाले में ही डालती हूँ क्योंकि मसाले में अच्छी तरह से डालने से ये जितना चावल है ना, चिकन और सब में अच्छी तरह से ये नमक का फ्लेवर अच्छी तरह से आ जाता है। और यहाँ पे चलिए अब चिकन को डाल देते हैं। चिकन को भी मैंने धो लिया था। बहुत तरह से बिरयानी बनते हैं, बहुत तरह से मैंने बिरयानी बनाया है। leena's kitchen में एक बार विजिट करें, दम बिरयानी भी मैंने बनाया है, मुरादाबादी बिरयानी की भी रेसिपी जो है ना वो वो भी मैंने बनाया है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगी, आप लोग एक बार देखना। मुरादाबादी बिरयानी भी मैंने बहुत अच्छा बनाया है और उसका जो रोगन जो होता है ना, मैंने अलग से स्पेशल बना के वो बिरयानी बनाया है, तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगी, आप लोग एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। और यहाँ पर इसको भी अच्छी तरह से हम भून लेंगे। हाफ चिकन जो है ना, हाफ कुक कर लेना है इसमें। ये बिरयानी बिल्कुल झटपट सा बन जाते हैं और बच्चों को काफ़ी पसंद आते हैं। और देखिए इसे धीमी धीमी आंच पर हम भून लेंगे जब तक कि ये हाफ कुक ना हो जाए।
देखिए ये अब मसाले जो है ना किनारे से तेल निकलने लगे हैं। इसके मसा, इसके, इसका मतलब है कि मसाले थोड़ा पक गए हैं। और अब इसमें मैं जे, मैंने जो चावल फ्राई किया है ना वो डालूँगी। देखिए इस तरह से आप, और चावल चूँकि ऑलरेडी भुने हुए हैं, फ्राई किए हुए हैं, तो इसमें बहुत ज़्यादा मैं नहीं भूनूँगी। देखिए इस तरह से धीरे धीरे चावल को डाल करके आप चलाते जाएं और जो है ना इस तरह सारे चावल को मैं डाल दूँगी और डालते जाएं और चलाते भी जाएं, नहीं तो नीचे से ये सड़ जाएंगे। और चलिए, और देखिए काफ़ी भर गया है। मैं दो cookar में बनाऊंगी क्योंकि बहुत सारे लोगों के लिए बना रही हूँ, तो मैं एक छोटा cookar भी ले लूँगी। पहले इसमें मैं अच्छी तरह से थोड़ा सा फ्राई कर लेती हूँ चावल को, फिर दो cookar में इसे दम लगा दूँगी मैं। बस एक सीटी तक इसे लगाना है क्योंकि जो है ना ये बिरयानी बहुत जल्दी बन जाते हैं। और चलिए, क्योंकि चावल पहले से भुने हुए हैं और बिरयानी की एक ख़ास चीज़ होती है, जब आप cookar में बना रहे हैं तो बस अपने उंगुल, उंगली है ना, बस उससे हाफ उंगुल ऊपर तक आप पानी डालें। देखिए आप मेज़रमेंट कर लें, अपनी उंगली से मेज़रमेंट कर लें, ये मेरी मम्मी बताती थी। ऊपर से आप मेज़रमेंट कर सकते हैं, या नहीं तो चावल जो है ना, चावल से बस दो अंगुल ऊपर तक आप पानी डालें तो बिरयानी बहुत परफेक्ट बनती है। उसके बाद मैं थोड़ा क्रश करके कसूरी मेथी डालूंगी, ये थोड़ा केवड़ा एसेंस है, देखिए इसको मैं डाल दूंगी और अच्छी तरह से मिला लें। और बस एक सीटी बस लगाऊंगी इसमें मैं। देखिए इस तरह से आप cookar का ढक्कन लगा दें, बस इसका जो है बस एक सीटी तक मैं लगाऊंगी। और यहाँ पर जब तक ये देखिए बस एक सीटी हो गए हैं तो मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर देती हूँ। और ठंडा हो तभी आप बिरयानी निकालें। यहाँ पे मैंने सैलेड कट कर लिया है और आइए प्लेट में अच्छी तरह से लगा देती हूँ। और देखिए, और इसमें मैं नींबू मिर्च डालूँगी। यहाँ पर बच्चे जो है ना बिरयानी खाते हैं, जब भी नॉनवेज खाते हैं ना तो ये पेप्सी ज़रूर <laughs> पीते हैं। तो चलिए यहाँ पर सब लोगों ने खाना शुरू कर दिया है। बस मैंने थोड़ा सा, मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि मैंने, मुझे घर शिफ्ट करना है, तो मैंने सारे जो है ना बर्तन को रख दिया है। बस जो भी है ना थोड़ी बहुत प्लेट मैंने बाहर निकाल के रखा है, तो इसलिए आप लोग प्लीज़ माइंड मत कीजिएगा। तो यहाँ पर बस सिंपल सा मैंने बिरयानी।